देते रहेंगे। फिलहाल बात करते हैं कोरोना की, जहां देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व के लिए कोरोना सबसे बड़ी चुनौती इस समय है। लेकिन भारत की क्या भूमिका है पूरे विश्व में? अगर कोरोना के केसेस की बात करें तो जहां पहले पूरे विश्व की बात करें तो इस वक्त तीन करोड़ से ज्यादा पूरे विश्व में कोरोना से संक्रमित लोग हो चुके हैं। दुनिया भर में जहां चौवन प्रतिशत जो कोरोना संक्रमित हैं वो सिर्फ भारत के अंदर है। तो ये एक बड़ा आंकड़ा है और एक बड़ा योगदान है इस संक्रमण का जो कि भारत दे रहा है पूरे विश्व में। चौवन प्रतिशत कुल केसेस की जो कुल जो केसेस हैं वो भारत के अंदर ही हैं। इसके अलावा तिरपन लाख केस भारत में इस वक्त बताए जा रहे हैं और एक्टिव केसेस की संख्या वो 10 लाख के पार पहुंच चुकी है। तो देश के अंदर कोरोना की जो महामारी है वो पूरी तरह से त्राहिमाम मचा रही है और तिरपन लाख से पार अब संख्या जा चुकी है। तिरपन लाख केसेस अभी तक देश के अंदर आ चुके हैं और एक्टिव केसेस 10 लाख के पार हैं। और वहीं विश्व के अंदर भी तीन करोड़ से ज्यादा केसेस अब तक आ चुके हैं। तीन जो टॉप ऐसी कंट्रीज हैं जिनमें केसेस सबसे ज्यादा हैं उसमें भारत तीसरे नंबर पर है, लेकिन रोजाना जो केसेस आ रहे हैं उसमें भारत पहले नंबर पर है। भारत में रोजाना पिचानवे हजार से ज्यादा केसेस आ रहे हैं, जहां अभी भी सत्तानवे हजार के तकरीबन केसेस आए हैं और वो दिन भी दूर नहीं है जब एक लाख का आंकड़ा भी 24 घंटे में भारत के अंदर देखा जाएगा कोरोना संक्रमितों का। तो अभी भी कोरोना का जो संकट है, अभी भी जो कोरोना की चुनौती है वो हमारे बीच है, हमारे आसपास है। और जिस तरह से खुद देश के स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने संसद में कहा था कि इस वक्त भी ये खतरा मौजूद है हमारे बीच और लोग इससे बेपरवाह ना हो, लापरवाही ना बरतें, बल्कि गाइडलाइन का पालन करते रहें। हालांकि जो पॉजिटिविटी रेट है वो कम हुआ है, लेकिन जो रिकवरी रेट है वो बढ़ रहा है, जो कि सतहत्तर दशमलव सतहत्तर से बढ़कर अब अठहत्तर प्रतिशत देश के अंदर हो चुका है। लेकिन अभी भी जान जाने वाले लोगों की संख्या में इजाफा है। एक हजार से ज्यादा रोजाना देश के अंदर कोरोना के चलते लोगों की जान जा रही है।